हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug 2022 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। गाइस, दो नए Official notice जारी हो चुके हैं अलग-अलग स्टेट से। एक Official notice counselling और registration को लेकर है, तो गाइस, अ, दूसरा official notice state merit list को लेकर है। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug सभी स्टेट्स की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहे। क्योंकि अगर आपकी एक इन्फॉर्मेशन भी मिस हो जाती है तो आपका एक बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। अब देखिए गाइज, हम बात करते हैं दो नए स्टेट्स के Official notice जारी हो चुके हैं। एक Official notice जो है आपका registration प्रोसेस को लेकर है। एक स्टेट ने अपना registration, अ, पोर्टल जो है ओपन कर दिया है, तो दूसरे स्टेट ने registration उनका बहुत पहले हो चुका है, अपनी मेरिट लिस्ट जारी कर दी है। ठीक है, तो, अ, सबसे पहले हम Official notice देख लेते हैं registration को लेकर। तो देखिए, सबसे पहले वह, अ, अ, गाइस ये बिहार स्टेट का Official notice जारी हुआ है। ठीक है, तो बिहार स्टेट का जो Online registration है वो आपका स्टार्ट हो चुका है। अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं या बिहार के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। Registration आपका ओपन हो चुका है M B B S, B D S, B V S C and A H courses के लिए। ठीक है, गवर्नमेंट और प्राइवेट सभी मेडिकल कॉलेजेस के लिए हो गया है। तो ये आपका लेटेस्ट Official notice है, देख सकते हैं। अब, अ, इसके अंदर कोई एक टाइपो एरर हो गई थी। अ, Official notice एक 13 अक्टूबर को जारी हुआ था, जिसके अंदर बताया गया था कि आप 13, अ, तारीख से, अ, जो है registration कर सकते हैं। ठीक है, तो वो आपको देख लेना है। अ, registration आपका ओपन हो चुका है। अब इसके अंदर क्या है, एक टाइपो एरर उसमें दी गई थी, फ़ीस बताई गई थी कि जनरल ओबीसी एससी एसटी स्टूडेंट्स की कितनी फ़ी रहेगी। तो वो यहाँ पर बोला गया है कि सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म किया जा रहा है और इंस्टीट्यूट को भी इन्फॉर्म किया जा रहा है कि टाइपोग्राफिकल एरर हो गया था सिक्योरिटी डिपॉजिट मेंशन में for government medical, uh, colleges S C S T E B C category के लिए। ठीक है, 10,000 जो है वहाँ पर मेंशन किया गया था, लेकिन 5,000 आपका वहाँ पर आएगा। और इसी तरीके से जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की, वो स्टूडेंट्स को अब करनी है 5,000 रुपये। ठीक है, इतनी ही करनी होगी। ये Official notice गाइस जारी हुआ था, इस चीज़ का आपको ध्यान रख लेना है। आ, 10,000 आपको नहीं पे करना है क्योंकि 5,000 फ़ी है और पहले जो नोटिस जारी किया गया था उसके अंदर 10,000 दिया गया था, इसलिए मैंने ये Official notice पहले लिया है। उसके बाद गाइस हम बात करते हैं सेकंड Official notice की। जो सेकंड Official notice है वो है गाइस state merit list को लेकर। तो state merit list जो है जारी हो चुकी है। तो देखिए किस स्टेट की मेरिट लिस्ट जारी हुई है।
तो ये है guys Kerala state. Kerala state ने अपनी रैंक लिस्ट जो है जारी कर दी गई है neet ug 2022 के मार्क्स और रैंक के बेसिस पर। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स के एप्लीकेशन नंबर दिए हैं, यहाँ स्टूडेंट्स का नीट स्कोर दिया है, यहाँ पर नीट रैंक दिया है, ऑल इंडिया रैंक है ये, और स्टेट में उनको कितना रैंक मिला है ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से ये पूरी लिस्ट तैयार की गई है। आप देख सकते हैं कितने स्कोर पे कितना ऑल इंडिया रैंक था और कितना स्टेट रैंक आया है, जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपका एडमिशन जो है पॉसिबल है या नहीं है। क्योंकि जो ठीक ठाक मार्क्स जिन स्टूडेंट्स के आते हैं, जिनके अच्छे मार्क्स आते हैं उनका तो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू ही हो जाता है, लेकिन जिन स्टूडेंट्स के ठीक ठाक मार्क्स आते हैं उनको भी गवर्नमेंट और अपने ही स्टेट में अच्छा कॉलेज मिल जाता है, स्टेट बेनिफिट उनको मिल जाता है। 85% का जो रिजर्वेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट कर जाता है स्टूडेंट्स का। तो गाइज़ ये आप लोगों के लिए ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन थी। फिर भी अगर आपको इन सब चीज़ों से लेकर कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। और गाइज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज़।